Hello Cancer, welcome on my channel triple two tarot Hindi Urdu. I am your girl Tooba. नमस्ते, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम ऑन माय चैनल. आज देखते हैं cancer की रीडिंग। आपका सन मून राइजिंग अगर cancer में है, cancer ज़ोडिएक साइन में है, तो ये आपकी रीडिंग है। OCTOBER 2022 मंथली प्रेडिक्शन देखते हैं आपके लिए और Tarot Reading क्या गाइडेंस है आपके लिए, love, career, ओवरऑल आपकी लाइफ में। तो अगर आपका ज़ोडिएक साइन cancer में है या आपका सन मून राइजिंग cancer में है तो ये आपकी रीडिंग है। लेट्स सी cancer आपके लिए ओवरऑल थीम देखते हैं। आपने वीडियो को like, share और सब्सक्राइब ज़रूर करना है, नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर दबाएं और अपने दिमाग में रखिएगा कि ये जनरल रीडिंग है, ठीक है। This is a general messages, तो हो सकता है कुछ चीज़ें आपके साथ रेजोनेट करें, कुछ चीज़ नहीं करें। It's okay, it's a general reading, आपकी पर्सनल नहीं है। So let's go, let's see Cancer. We have a letter, तो किसी का मैसेज आपको रिसीव हो सकता है, कोई कम्युनिकेशन आपको रिसीव हो सकता है। ये आपकी पूरे month की थीम है। ट्वेंटी सेवन OCTOBER या टू या सेवन या नाइन जो डेट है वो month की इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ठीक है। इस डेट को कुछ हो सकता है, आपको कोई अपॉइंटमेंट लेटर भी मिल सकता है, कोई मैसेज है, कोई इनविटेशन है किसी पार्टी में या किसी इंटरव्यू का, कोई टेस्ट का, कोई ये अपॉइंटमेंट लेटर है जो आपको मिलेगा, या प्रमोशन लेटर भी हो सकता है कुछ लोगों के लिए। और कुछ लोगों के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट लेटर मतलब मैसेज रिसीव होगा आपका किसी की तरफ से, कोई आपसे बात करना चाहता है या फ्रेंड है, कोई लवर है, कोई फैमिली का कोई मैसेज है, वो आपको रिसीव होगा। वी आल्सो हैव कॉफीन, तो हो सकता है आप स्कॉर्पियो के साथ डील करें। नंबर एट बहुत इंपॉर्टेंट है, डेफिनेटली OCTOBER एट को कुछ होगा आपकी लाइफ में या चेंजेस आ सकती हैं, या फाइनली OCTOBER ट्वेंटी सेवन के बाद आपको लाइफ चेंज होती हुई नज़र आएगी। कोई पास्ट वाली चीज़ से, कोई कोई पास्ट से कोई आपको मैसेज कर सकता है, कोई कम्युनिकेट कर सकता है, कोई इंसान जिससे आपकी आपकी बातचीत ख़त्म हो गई थी, कोई फ्रेंड है, कोई लवर है, या कोई ऐसा इंसान जिसके साथ आपका बिल्कुल रिलेशनशिप ख़त्म हो गया था, फ्रेंडशिप ख़त्म हो गई थी, आपकी दरमियान में बिल्कुल कोई भी कोई बात नहीं हो रही थी, ये वो इंसान है जो आपसे बात कर सकता है, ठीक है। वो आपको लेटर या मैसेज या कोई कॉल रिसीव हो सकता है या ईमेल। आप में से कुछ लोगों के लिए ये आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। अगर पहले आप नहीं जानते हैं तो हो सकता है ये कोई अपॉइंटमेंट लेटर है, कोई जॉब का लेटर है, ये आपकी लाइफ को चेंज करने वाला है विद दिस कॉफीन। लेकिन डेफिनेटली पास्ट वाली ऐसी चीज़, आप में से कुछ लोग पास्ट को रिलीज़ भी कर रहे हैं, ठीक है। हो सकता है आप इस month से किसी के साथ ब्रेकअप करें या आपका रिलेशनशिप ख़त्म हो सकता है किसी के साथ, या जिसके साथ ख़त्म हुआ था वो इंसान वापस आ सकता है, आपसे बात कर सकता है, चांसेस हैं यहाँ पे। We also have the ring. Okay, so कुछ लोगों के लिए आपकी हो सकता है कोई रिश्ते की बात पक्की हो सकती है, या किसी की शादी का इनविटेशन भी आपको मिल सकता है, कोई इंगेजमेंट, कोई मंगनी, कोई शादी, ठीक है, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। कोई प्रपोजल भी आ सकता है आपकी लाइफ में, क्योंकि यहाँ पे रिंग है। ट्वेंटी फाइव जो है वो इम्पॉर्टेंट डेट हो सकती है। आप ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी एट या ट्वेंटी सेवन आपकी एज भी हो सकती है, ठीक है। यहाँ पे रिंग है तो डेफिनेटली, और यहाँ पे लेटर है, जैसे प्रपोजल की यहाँ पे एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है, प्रपोजल आ सकता है।
इंगेजमेंट हो सकती है, ठीक है, या किसी की शादी या किसी की इंगेजमेंट का या कोई पार्टी का आपको इवेंट मिल सकता है, इनविटेशन मिल सकता है। ये कॉन्ट्रैक्ट भी हो सकता है जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। मैं बिजनेस डील्स की बात कर रही हूँ, किसी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट है, कोई बिजनेस डील है, वो भी आपकी लाइफ को चेंज कर सकता है, ठीक है। और कोई पास से भी वापस आ सकता है, कोई आपसे बात, जिसके साथ आपका पहले कोई कॉन्ट्रैक्ट था या बिजनेस था, वो इंसान भी आपसे दोबारा कॉन्टैक्ट कर सकता है। कोई फ्रेंड है, कोई एक्स लवर है, ठीक है, वो भी आपकी लाइफ में आ सकता है। अब मज़ीद देखते हैं आपके लिए क्या हो रहा है कैंसर इस मंथ में, आप क्या एक्सपीरियंस करेंगे, आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। Let's see from tarot, ace of swords. So definitely new beginnings है आपकी लाइफ में। जेमिनी, लिब्रा, एक्वेरियस हो सकता है जिसके साथ आप डील कर रहे हो। आपकी लाइफ में न्यू बिगनिंग स्टार्ट होने वाली है, न्यू रिलेशनशिप स्टार्ट होने वाला है। आपको बहुत सारी चीज़ें क्लैरिटी मिलेंगी। अगेन यहाँ लेटर और एस ऑफ सोर्ड्स आ रहा है, तो डेफिनेटली कोई आपसे बात करना चाहता है, आपको मैसेज रिसीव होगा, कॉल रिसीव होगी, ईमेल रिसीव होगा, कोई आपको क्लैरिटी देगा, कोई आपको अपनी फीलिंग एक्सप्रेस भी कर सकता है, आ, कोई आपसे माफ़ी भी मांग सकता है। ये चीज़ मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है। तो डेफिनेटली आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर होंगी कि फाइनली अब आपकी लाइफ में क्या हो रहा है। लेकिन कुछ लोगों के लिए बिल्कुल न्यू रिलेशनशिप है with this letter and the ring. New relationship आपकी लाइफ में स्टार्ट हो रहा है जो आपकी लाइफ को बिल्कुल चेंज करने कर देगा। Um, आपके कैरियर में देखते हैं इस मंथ क्या हो रहा है। Cancer, we have eight of cups. तो आप में से कुछ लोग हो सकता है कि आप um, हो सकता है वाटर साइन के साथ भी डील कर रहे हो। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ हो रही है, मुझे लग रहा है कि आप किसी पास्ट वाले रिलेशनशिप को छोड़ रहे हैं या आप जिसको छोड़ चुके थे वो इंसान आपसे बात कर सकता है, या आपको उस मामले में कोई क्लैरिटी मिलेगी। आप में से कुछ लोग करियर की अगर मैं बात करूँ तो आपकी लाइफ में बहुत बड़ा बिग चेंज आने वाला है करियर में। आ, किसी के साथ कोई कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है या बात हो सकती है, आप कोई इंटरव्यू टेस्ट देने भी जा सकते हैं जो आपकी लाइफ को चेंज कर देगा। कोई पास्ट एक्सपीरियंस भी हो सकता है जो आपने पहले भी शायद ये टेस्ट दिया था, एग्ज़ाम दिया था या आपने कुछ किया था, तो वो हो सकता है। आप में से कुछ लोगों के लिए आपको रीलोकेट करना पड़ेगा, मतलब जहाँ पे आप जॉब करना चाहते हैं या आप अपने कैरियर में कोई बहुत बड़ा चेंज चाहते हैं तो आपको रीलोकेट करना पड़ेगा। मतलब ये कि आपको किसी और जगह पे जाके ट्राई करना पड़ेगा, किसी और सिटी में, या हो सकता है कुछ लोग आप प्लान कर रहे हैं with this ace of sword and eight of cup, आप बाहर भी जाना चाहते हैं, शायद आउट ऑफ कंट्री जाना चाहते हैं आप में से कुछ लोग, ठीक है। और कुछ लोगों के लिए ये एनर्जी यहाँ पे ये आ रही है कि आप आ, हो सकता है कोई जॉब छोड़ दें, ठीक है, या आप कोई चीज़ छोड़ने का सोच रहे हैं या इस मंथ से आप छोड़ दें, ये चीज़ भी हो सकती है क्योंकि आपको उसमें कोई सक्सेस नहीं नज़र आ रही, या आप कुछ नया स्टार्ट करने वाले हैं जो आपको काफ़ी बेनिफिट कर सकता है, आपको कल को सक्सेस दे सकता है। अब आपके लिए एडवाइस देखते हैं, आ, कैंसर इस मंथ के लिए एडवाइस क्या है या आपको कहाँ फोकस करना चाहिए इस मंथ में, और क्या आपकी लाइफ में कोई चेंजेस आ सकती हैं। Let's see. We have a five wands. आपके लिए एडवाइस ये है कि जितना हो सके ड्रामे से दूर रहें। विद अ फाइव वांड्स आप फायर साइन के साथ भी डील कर रहे हैं, एरीज, लियो, सैजिटेरियस। जितना हो सके ड्रामे से दूर रहें, लड़ाई झगड़े से दूर रहें। अगर कोई आपके साथ लड़ता है, कन्फ्लिक्ट करता है, आपसे कोशिश करता है आपको you know कुछ करने के लिए, ठीक है, आपको पोक करता है कि आप करें या कोई आपका रिएक्शन हासिल करना चाहता है तो स्ट्रगल हो सकती है। आप ऐसे कुछ लोग हो सकते हैं आपकी कोई इंगेजमेंट टूटी है, रिश्ता ख़त्म हो रहा है, पास्ट वाली चीज़ों को आप ख़त्म कर रहे हैं, या आप पास्ट वाले पास्ट पर्सन से आपको कोई मैसेज रिसीव हो सकता है, कोई आपकी लाइफ में पास्ट से वापस भी आ रहा है, ये चीज़ मुझे नज़र आ रही है। क्योंकि हो सकता है जिसको आपने छोड़ दिया था वो इंसान वापस आपकी लाइफ में आ सकता है, लेकिन उस इंसान के लाइफ में आने से आपकी लाइफ में मज़ीद स्ट्रगल हो जाएगी, काफ़ी चैलेंजेस का सामना है। हो सकता है लोग एग्री नहीं हैं या आप एग्री नहीं हैं या आपकी फैमिली वाले एग्री नहीं हैं, तो डेफिनेटली यहाँ पे बहुत ज़्यादा ड्रामा इन्वॉल्व है विद द फाइव वॉन्ड्स। इस इंगेजमेंट में, इस शादी में काफ़ी ट्रबल है, ठीक है। ये लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप भी हो सकता है और कुछ लोगों के लिए आपको कम्युनिकेशन रिसीव होगा। अगर किसी के साथ आपकी फ़ाइट थी, कन्फ्लिक्ट था, झगड़ा था, तो वो भी रिजॉल्व हो सकता है, एक चीज़ मुझे नज़र आ रही है, ठीक है। तो ओवरऑल आपकी मंथ की जो थीम है वो रिलेशनशिप्स पे फोकस है, लेकिन आपकी कैरियर स्टडी में भी हो सकता है कि आपको कहीं फोकस करना है। जो चीज़ आप करना चाहते हैं उस पर फोकस करें कि आपको क्या चाहिए। क्लैरिटी आपको बहुत ज़रूरी है कि आपको पता होना चाहिए क्लियरली कि आप क्या करना चाहते हो। दूसरों की बातें सुनेंगे तो आपको कभी कुछ समझ नहीं आएगी कि आप खुद क्या करना चाहते हैं। तो हो सकता है आपके लिए डिसीजन आपने खुद लेना है कि आप क्या करना चाहते हैं, आपको क्या पसंद है, आप किस जर्नी पे जाना चाहते हैं, आपको कौन सा सही रास्ता लगता है, आपको कौन सा पार्टनर सही लगता है। तो डिसीजन आपका है ऑब्वियसली। दूसरों पे छोड़ेंगे तो आपकी लाइफ इस तरह से स्ट्रगल ही रहेगी। अपने लेसन सीखें पास्ट वाली मिस्टेक से, जो आपने पुरानी गलतियां की हैं उसको दोबारा मत दोहराएं, मिस्टेक मत करें, वरना आपको और स्ट्रगल हो सकती है, ठीक है। तो ये आपकी रीडिंग है, like share and सब्सक्राइब। मैं मिलूंगी आपसे नेक्स्ट रीडिंग में। बाय।